हेलो फ्रेंड्स, मैं बात करूँ मेरे भाई, तो आज हम लोग बात करेंगे इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच में जो पहला टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाने वाला है उसके बारे में। तो साउथ अफ्रीकन टीम इंडिया पहुंच चुकी है, अट्ठाईस सितंबर से ये मैच खेला जाने वाला है। तो इंडिया कभी भी नहीं जीती है साउथ अफ्रीका से कोई भी सीरीज़ टी ट्वेंटी में, तो ये बहुत चैलेंजिंग होने वाला है इंडिया के लिए। चाहेगी इंडियन टीम यहाँ से जीतना और जीत के जाना मेरे भाई वर्ल्ड कप खेलने। बहुत इंपॉर्टेंट होगा इंडिया को रिदम फाइंड करना, बॉलिंग डिपार्टमेंट में कॉम्बिनेशन फाइंड करना जो कि विकेट ले सकते हैं, डेथ ओवर्स का प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। ये सभी मैनेजमेंट के आगे एक चैलेंज होगा और उसको सॉर्ट आउट करना पड़ेगा इंडिया को अगर वर्ल्ड कप जीतना है तो। तो चलिए बात करेंगे कौन से प्लेयर खेल सकते हैं, क्या कुछ प्लेइंग इलेवन हो सकता है, ड्रीम इलेवन टीम क्या बोलेगी, पंडा पॉइंट्स बताया जाएगा जो आपको काफ़ी हेल्प करेगा मैच को समझने में, Match prediction से रिलेटेड जानने में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो में पूरा बने रहे मेरे भाई, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। अट्ठाईस सितंबर वेडनेसडे साढ़े सात बजे मैच खेला जाने वाला है शाम में, ग्रीनफील्ड स्टेडियम त्रिवेंद्रम यानी तिरुवनंतपुरम में खेला जाएगा मेरे भाई। पिच रिपोर्ट में बात करेंगे तो बैटिंग सरफेस हो सकता है यहाँ पे, एक्सपेक्ट कर सकते हैं आप, और ह्यूमिडिटी लेवल काफ़ी हाई है जिसकी वजह से ड्यू फैक्टर प्रिवेल कर सकता है। सेकंड बैट को काइंड ऑफ यहाँ पे मेरे भाई एडवांटेज देखने को मिल सकता है आपको। अगर बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट का, उसके बाद अगर स्टैट्स जान लेते हैं तो यहाँ पे इंटरनेशनल सिर्फ दो मैचेस हुए हैं, ज़्यादा मैचेस इंटरनेशनल का यहाँ पे खेला नहीं गया मेरे भाई, इसलिए हमने जो आपको डिटेल दिया है वो डोमेस्टिक मैचेस टी ट्वेंटी में जो खेले गए हैं। तो चौदह मैचेस हुए जिसमें सिर्फ पाँच बार फर्स्ट बैट और नौ बार सेकंड बैट। जैसा मैंने बताया कि सेकंड बैट को काइंड ऑफ एडवांटेज यहाँ पे जरूर रहता है। एक ही मैच टाई नहीं रहा, एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 127 का है, हाईएस्ट स्कोर है केरला का 191 फॉर सेवन और लोएस्ट स्कोर है मणिपुर का पचपन पे दस मेरे भाई। अगर वेदर रिपोर्ट का बात करेंगे तो अट्ठाईस डिग्री टेम्परेचर देखने को मिलेगा, चांसेस ऑफ रेन है, रेन के चांस है कि हो सकते हैं, आठ परसेंट चांस है, और ह्यूमिडिटी क्वाइट हाई है तो ड्यू फैक्टर प्रिवेल कर सकता है। मोबाइल नंबर सेव कर सकते हैं seven four two eight five two five seven six seven, ये मेरा व्हाट्सएप कॉलिंग नंबर रहेगा। मैसेज रिलेटेड कुछ भी चाहिए, who will win, session prediction जानना है, इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। Telegram चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, क्लिक करके जो है जो काम का लेवल देख सकते हो, और डेमो में ही आता है मेरे भाई हफ्ते में तीन से चार। टीम से बात करेंगे इंडिया की तरफ से तो आ, कुछ चेंजेस किया गया है। जो ऑस्ट्रेलिया के साथ इंडियन टीम खेली उसमें से पॉसिबल चेंजेस ये हैं कि एक दो प्लेयर नहीं खेल रहे हैं, तो जैसे कि हार्दिक पांड्या और भुवनेश्वर कुमार, इनको जाना है एनसीए बैंगलोर, वहाँ पे ट्रेनिंग के लिए, ये दोनों अवेलेबल नहीं रहेंगे स्क्वाड में। हर्षदीप अर्शदीप सिंह को डाला गया स्क्वाड में। मोहम्मद शमी जो नहीं आ, खेल पाए कोविड की वजह से, उनका भी अभी आ, कहा नहीं जा सकता है वो पार्टिसिपेट करेंगे, क्या मेजर्स लिया जाएगा उनके खिलाफ, वो खेल सकते हैं स्क्वाड में तो हैं, लेकिन प्लेइंग इलेवन में आएंगे नहीं आएंगे, कौन से प्लेयर खेलेगा नहीं खेलेगा, और दीपक चहर को चांस मिलेगा नहीं मिलेगा, तो वो जानेंगे प्लेइंग इलेवन में मेरे भाई। बाकी भुवनेश्वर कुमार और हार्दिक पांड्या तो अवेलेबल नहीं रहेंगे, तो हार्दिक पांड्या का जगह हो सकता है कि दीपक हुड्डा को जगह मिल सकती है, भुवनेश्वर कुमार के जगह डायरेक्टली अर्शदीप सिंह या फिर दीपक चहर आ सकते हैं। हर्षल पटेल का भी कुछ अच्छा फॉर्म नहीं है तो टेस्ट किया जा सकता है दीपक चहर को, और अर्शदीप सिंह यहाँ पे खेल सकते हैं डायरेक्टली प्लेइंग इलेवन में भुवनेश्वर कुमार की जगह।
साउथ अफ्रीका की तरफ से बात करेंगे तो रेसी वेंडरसन जो बहुत अच्छे प्लेयर हैं, इनफॉर्म प्लेयर थे, वो अवेलेबल नहीं है, टी ट्वेंटी स्क्वाड में ही जगह नहीं मिली, वर्ल्ड कप में भी नहीं खेलेंगे इंजरी कंसर्न की वजह से। बाकी रीजा हेंड्रिक और एडन मार्करम दोनों अच्छे टच में दिख रहे थे, लेकिन राइली रूसो के आने की वजह से यहाँ पे एक स्पॉट का प्रॉब्लम हो रहा है। प्लस तेम्बा बावुमा भी आ गए, नहीं तो रीजा हेंड्रिक्स ओपन कर लेते थे क्विंटन डिकॉक के साथ, और अच्छा परफॉर्म भी किया है आयरलैंड के खिलाफ, seventy plus run, forty two run opening करते हुए भी मारा है। तो यहाँ पे जैसे तेम्बा बावुमा आ रहे हैं जो कि आउट ऑफ फॉर्म है, तीन महीना से क्रिकेट खेले नहीं है, तो वो तो जगह खाएंगे इन दोनों का। और सबसे बड़ी बात कि राइली रूसो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं तो उनको भी यहाँ पे चांस देना बनता है। ट्रिस्टन स्टब्स का तो अगर बात करें तो उनका जगह कंफर्म हो ही चुका है, क्योंकि बहुत अच्छा फॉर्म दिखाया है द हंड्रेड में और बॉलिंग भी अच्छा कर लेते हैं, ठीक ठाक ओवर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे प्लेइंग कॉम्बिनेशन देखना रोमांचक रहेगा, साउथ अफ्रीका कैसे प्लेइंग इलेवन के साथ जा सकती है। बाकी इंडिया के साथ प्लेइंग इलेवन का बात करेंगे तो के एल राहुल, रोहित शर्मा, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, दीपक हुड्डा, दिनेश कार्तिक, जसप्रीत बुमराह, अक्षर पटेल, युजवेंद्र चहल, अर्शदीप सिंह, हर्षल पटेल की जगह दीपक चहर खेल सकते हैं। साउथ अफ्रीका की तरफ से बात करेंगे तो तेम्बा बावुमा ओपन करते हुए देखने को मिलेंगे, Quinton de Kock, Heinrich Klaasen, David Miller, Anrich Nortje, Wayne Parnell, Dwaine Pretorius, Kagiso Rabada, Rilee Rossouw, Tabraiz Shamsi और ट्रिस्टन स्टब्स। तो यहाँ पे हो सकता है मेरे भाई रीजा हेनरिक और एडन मार्करम दोनों बहुत अच्छे प्लेयर हैं, तो उन दोनों को चांस मिल सकता है, लेकिन दो में से एक प्लेयर के चांस ज़्यादा हैं, तो कोई एक प्लेयर खेल सकता है यहाँ पर। और रिप्लेसमेंट के तौर पे राइली रूसो को हटाया जा सकता है। ये कॉम्बिनेशन फाइंड करने के चक्कर में तीन मैच है तो एक दो मैच में राइली रूसो भी खेलते हुए देखने को मिलेंगे, मार्करम, रीजा हेंड्रिक्स भी खेलते हुए देखने को मिलेंगे। वो मैनेजमेंट पे डिपेंड करेगा मेरे भाई कि कौन प्लेयर को खिला रहा है। पंटर पॉइंट्स में बात करेंगे तो हेड टू हेड में बाईस मैचेस हुए हैं, साउथ अफ्रीका आठ जीती है, इंडिया ग्यारह जीती है, तीन मैच नो रिजल्ट है। तो इंडिया का थोड़ा सा पलड़ा भारी है साउथ अफ्रीका के ऊपर। बाकी हेड टू हेड में बात करेंगे इंडिया में, तो इंडिया में साउथ अफ्रीका डोमिनेट कर रही है। होम कंडीशन में भी इंडिया हारा नहीं पाई है साउथ अफ्रीका को, ज़्यादा मैचेस ग्यारह खेली है, जिसमें से इंडिया तीन जीती, पाँच साउथ अफ्रीका जीती, तीन मैच नो रिजल्ट रहा। पिछला अगर सीरीज का भी बात करेंगे तो दो दो पे ड्रॉ रह गया, पानी हो गया लास्ट मैच, जिसकी वजह से यहाँ पे कोई विनर डिसाइड नहीं हो पाया। तो खासकर अभी तीन मैच का सीरीज है, उसमें डिसीजन चाहिए, इंडिया को जीतना पड़ेगा, क्योंकि एक भी सीरीज नहीं हरा पाई है साउथ अफ्रीका को टी ट्वेंटीज़ में इंडिया। हेड टू हेड में बात करेंगे लास्ट फाइव गेम्स में तो आप देख सकते हैं इंडिया दो जीती है, साउथ अफ्रीका दो जीती, एक मैच नो रिजल्ट रहा है। रिसेंट फॉर्म का बात कर लेते हैं दोनों ही टीम का, तो आप देख सकते हैं लास्ट पाँच गेम्स में साउथ अफ्रीका डोमिनेट कर रही है, दो मैच लगातार आयरलैंड को हराई, उससे पहले दो एक से इंग्लैंड को हराई सीरीज़, और यहाँ पे चार मैच जीती है लास्ट पाँच में से। इंडिया का देख सकते हैं विन है, विन है, लॉस है, विन है, लॉस है। तो यहाँ पे तीन मैच जीत के आ रही है इंडिया लास्ट पाँच में से। लेकिन अगर बात करें तो आयरलैंड सीरीज़ के बाद टेस्ट मैच खेल के आ रही है साउथ अफ्रीकन टीम, कोई भी ऐसा टी ट्वेंटी खेली नहीं है बीच में। लेकिन इंडियन टीम यहाँ पे एशिया कप भी टी ट्वेंटी में खेली है, अभी ऑस्ट्रेलिया को हरा के आ रही है, तो इंडियन टीम को ज़्यादा अभी मोमेंटम रहेगा टी ट्वेंटीज़ में, प्लेइंग कंडीशन को भली भांति जापेंगे। लेकिन साउथ अफ्रीका के बहुत सारे प्लेयर सी पी एल में भी खेल रहे थे, कुछ प्लेयर इधर उधर खेल रहे थे द हंड्रेड में, तो फॉर्म में है सभी प्लेयर्स, तो बहुत अच्छा टूर्नामेंट होने की संभावना। बात करेंगे त्रिवेंद्रम में इंडिया का परफॉर्मेंस का, तो दो मैच इंडियन टीम खेली है जहाँ पे एक जीती एक हारी है। वो एक मैच जो जीती है वो न्यूजीलैंड को हराई थी छः रन से, और एक मैच हारी है वो वेस्ट इंडीज़ से बैक इन 2019। तो यहाँ पे ज़्यादा मैचेस हुए नहीं है इस वेन्यू पे मेरे भाई। की प्लेयर्स का बात कर लेते हैं इंडिया की तरफ से तो हार्दिक पांड्या 105 रन था तीन इनिंग में, टफ सिचुएशंस में आके इन्होंने मैच को जिताया है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ स्कोर भी किया है, फास्ट सेवेंटी प्लस रन मारे हैं तीस बॉल में, तो बहुत अच्छे फॉर्म में, लेकिन ये अवेलेबल नहीं रहेंगे मेरे भाई, ये खेलेंगे नहीं। तो पांड्या के जगह मेरे भाई कोहली को आप पिक कर सकते हैं, फॉर्म अच्छा है, अभी एशिया कप में भी सेकंड हाईएस्ट रन गेटर थे, अभी लास्ट मैच में भी थर्ड अगर टी ट्वेंटी बात करें ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तो सिक्सटी प्लस रन मार के इंडिया को जिताया है, एक बहुत अच्छा पारी खेला है उन्होंने, छिहत्तर रन है टोटल इनका ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीन इनिंग्स में। सूर्य कुमार यादव एक सौ पंद्रह रन है, बहुत अच्छे फॉर्म में है ये, फास्ट भी खेल रहे हैं। अक्षर पटेल का बात करें तो हाईएस्ट विकेट टेकर है, रन भी कम दिया है ऑस्ट्रेलिया जैसे टीम के खिलाफ और आठ विकेट था इनका तीन मैचेस में। बाकी साउथ अफ्रीका की तरफ से बात करेंगे की प्लेयर्स में तो क्विंटन डिकॉक अभी सीपीएल खेल के आ रहे हैं बारबाडोस रॉयल्स के लिए और 218 रन था इनका सात इनिंग में, एवरेज काफ़ी अच्छा था 43.60 का और मिलर का भी अच्छा परफॉर्मेंस था, 170 रन था इनका सात इनिंग में, एवरेज आप देख सकते हैं 56.67 के एवरेज से इन्होंने स्कोर किया सीपीएल में। पार्नेल का अगर बात करेंगे तो लास्ट दो टी टी ट्वेंटीज़ में इन्होंने काफ़ी ज़बरदस्त बॉलिंग किया, इंटरनेशनल में सात विकेट निकाला है आयरलैंड के खिलाफ जो इनका टी ट्वेंटी सीरीज हुआ था, और दी हंड्रेड में भी इनका काफ़ी ज़बरदस्त रोल था, बहुत अच्छा परफॉर्म किया था इन्होंने। अब इन्हीं प्लेयर्स को लेते हुए जो मैंने आपके लिए ड्रीम इलेवन टीम बनाया आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। क्विंटन डिकॉक को पिक कर रहा हूँ मेरे भाई विकेट कीपर ऑप्शन में। अदर ऑप्शन आपके पास यहाँ पे दिनेश कार्तिक और हेनरी क्लासन के हैं। बैटिंग में बात करेंगे मेरे भाई तो विराट कोहली के साथ सूर्य कुमार यादव और के एल राहुल को पिक करना चाहूँगा। आप चाहे तो रोहित शर्मा को भी पिक कर सकते हैं। राइली रूसो और ट्रिस्टन स्टब्स, इन दोनों के साथ जाना चाहूँगा मैं। ऑलराउंड डिपार्टमेंट में बात करेंगे तो अक्षर पटेल के साथ ड्वेन प्रिटोरियस को पिक कर रहा हूँ। यहाँ पे मार्करम खेलेंगे तो आप उनके साथ भी जा सकते हैं। बॉलिंग में बात करेंगे तो जसप्रीत बुमराह के साथ Yuzvendra Chahal along with Wayne Parnell को पिक कर रहा हूँ। अदर ऑप्शन यहाँ पे चहल खेलते तो आप उनके साथ जा सकते हैं मेरे भाई, एक अच्छा ऑप्शन है। रबाडा और Nortje no doubt evergreen fast bowler है साउथ अफ्रीका के। अब इन्हीं प्लेयर्स को लेते हुए जो मैंने आपके लिए ड्रीम इलेवन टीम मैंने आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन में के एल राहुल को कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्रिस्टन स्टब्स को बनाना चाहूँगा। अदर ऑप्शन आपके पास हेड टू हेड में सूर्य कुमार यादव के बहुत अच्छे ऑप्शन है कैप्टन के लिए, या फिर विराट कोहली के साथ जा सकते हैं, और वाइस कैप्टन आपको राइली रूसो या फिर क्विंटन डिकॉक के एक अच्छा ऑप्शन है। तो ये ड्रीम इलेवन टीम दोस्तों, आप यहाँ पे प्रीव्यू ले सकते हो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना है, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना मत जाना, और रिपोर्ट चाहिए तो मेरे भाई कॉन्टैक्ट कर सकते हो आप seven four two eight five two five seven six seven पे। हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, क्लिक करके ज्वाइन हो जाइए। काम का लेवल दीजिए, बैक टू बैक मैचेस पास चल रहे हैं मेरे भाई, नेक्स्ट लेवल काम चल रहा है, आप चेकआउट कर सकते हैं और डेमो वहीं आएगा। चलिए bye bye, love you, take care, good night.